शान्ती कुंच अनलाइन ख्लाचस में आपका स्वागत है बच्चो लास्ट वीडियो में हमने प्राक्रतिक एवं पूर्ण संख्या हैं जो कि आपका पहला चेप्टेर इसका एक्सरसाइज फर्स स्टार्ट कर दिया था चलिए इसका कुश्य नमर फोर स्टार्ट करते हैं कुश्य नमर फोर है निमने लिखेट संख्याओं का विस्तरत रूप लिखिए जिसमें पहली संख्या है 456783 चलिए इसको लिखते है तो बच्चो, Q4 में है, 4, 5, 6, 7, 8, 3, यह हमें एक संख्या दे रखी, हमें इसको विस्रित याने एक्स्पेंड करके लिखना है, बच्चो इसमें 4 जो है, उसके आगे जितने भी डिजिट्स होते हैं, हमें उतने ही 0 एड करते जाना है, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, फि यहाँ 6 x 1000, फिर 7 x 100, फिर 8 x 10, क्योंकि डिजिट एक रह जाता है, फिर 3 x 1, क्योंकि और कोई डिजिट है नहीं, तो आप समझके इस कोश्चन को किस तरह से करना है, इसी तरह से कुश्चन नमबर 4 के बाकी जितने भी बाट से आपको खुद से करना होगा, अब देखते है कुश्चन नमबर 5, निमन लिखित को संशिप्त रूप में लिखिए, हमारे सामने ये है नमबर, इसको हमें संशिप्त रूप में लिखना है, जैसे कि हमने उपर देखा था, इस फॉर्म में लिखना होगा, चलिए हम कुश्चन नमबर 5 का 1, इसे करने की कोशिश करते हैं यहां देखिए मैंने question number 5 का first यहां पर हमने लिख लिया है इस question को हमें क्या करना था इसका sunshift रूप लिखना था यानि कि आप यहां value देख रहे हैं इसको हमें short पर लिखना है यानि कि हमें यह सारी चीज़ें काट देनी होंगी ठीक है तो 6, 5, 4, 3, 8 यह value हमें नीचे लिख देनी है यहां से 6, 5, 4, 3, 8, 7 यह इसका short form हो जाएगा ठीक है बच्चो इसी तरीके से question number 5 का आप second part, third, fourth और fifth आप अपना homework में करेंगे question number 6 कहता है निमनलिकित संख्याओं में गोले वाले अंको का स्थानियमान बताईए यानि कि जो गोले में है उसको स्थानियमान हमें बताना है चलिए देखते हैं यह कैसे करेंगे बच्चो स्थानियमान जो होता है उसका मतलब होता है place value ठीके बच्चो हमें जो संख्याओं दी होती है इनको हम दो प्रनालियों के according निकालते हैं एक होता है भारतिया प्रनाली, दूस्रा अंतर्राश्ट्रीय प्रनाली चलिए हम इसे भारतिया प्रनाली के according स्थानियमान करते हैं तो हमारे पास अगर कोई भी संक्या होती है हमें आपने जानते होंगे जिसे वान्स, टाइंड्स, थाउजन, तिन थाउजन, लैक इस तरह से सिक्वेंस चलता है उसी तरह से हमें इसे हिंदी में भी पता होना चाहिए और हिंदी में हम बोलते हैं ये जो लास्ट वाली डिजिट है इसको हम इकाई कहते हैं दहाई, सैक्रा, हजार, दस हजार, लाक, दस लाक तो ये बच्चो सिक्वेंस और आगे चलता जाता लेकिन हमारे पास डिजिट्स यो हैं यहीं तक हैं तो हमें फिर ये जो वेल्यू है जो सर्कल में है इसका स्थानिय मानी यानि कि प्लेस वेल्यू पता करना है तो चले फिर से देखते हैं एक बार इसे कहेंगे एकाई, द इन संख्याओं की जगा हमने सिर्फ जीरू बढ़ा दिया और ये 6 तो ये इस तरह से हम लिख देंगे ठीक है इसी तरह से आप कोश्च नंबर 6 के बाकी पास को सॉल्व करेंगे आए कोश्च नंबर 7 देखते हैं निमनलिकित संख्याओं में गोले वाले अंकों का समीक मान बताना है बच्चो कोश्च नंबर 7 में हमें वास्तविक मान बताना है और वास्तविक मान देखां बहा जो इस यहां देखिये पर अनको फिर सफरकल का तो आपका ये जो पहला question है इसक में आपका answer हो गया 9, उसी तरह से इसका second देखिए, इसमें answer होगा हमारा 2, ठीक है, question number 7 में बाकी 5 भी आप इसी तरह से कर लेंगे, अब आईए question number 8 पर, निम्न लिखित संक्याओं में दोनों स्थानिय मानों का अंतर बताईए, हमें स्थानिय मानों का अंतर बताना है, तो पहला देखिए, 5, 8, 9, 0, 7, 9, 4 में 9 का, यानि कि ये जो 9 है, इसका हमें इन दोनों 9 के बीच का हमें अंतर बताना है, चलिए देखते हैं, इसे कैसे करना ह यहां देखिए मैंने इस value को यहां लिख दिया है 5 8 9 0 7 9 4 और हमें 9 जो है इसका स्थानियमान निकालना है एक 9 यह है और एक यह है तो 9 के आगे देखिए 1 2 3 4 4 digits है इसको हम ऐसे लिखेंगे ठीक है फिर हमारे पास दूसरा 9 है और इसमें कितने digits है आगे सिर्फ एक ही है तो हम इसको लिखते हैं इस तरह से अब हमें इसका अंतर बताना है और अंतर का मतलब बता इसको मैनस कर देना है तो आप इसको अब आसानी से निकाल सकते हैं चले करके देखें ठीक है तो ये हमारा answer आ गया है इसी तरह से आप question number 8 में बाकी की जो पासें आप खुद से कर लेंगे आईए आप question number 9 देखते हैं निमने लिखित संख्याओं में दोनों स्थानी अमानों का योग बताईए अब हमें इसमें योग बताना यानि की प्लस कर देना है इसको भी करने का सेम तरीका है जैसे हमने पिछले question में किया था लेकिन वहाँ पर हमने minus किया था और यहाँ पर हमें plus करना है तो हमें किसकी value निकालने है 5 की तो यहाँ देखिए 5 एक ये रहा इसके आगे कितने digits है 1,2,3,4 तो इसे आप लिख दीजे इस तरह से ठीके और दूसरा 5 ये रहा अब हमें इसे बस plus कर देना है देखिए plus करने पर क्या answer आता है तो ये हमारा answer है बच्चो इसी तरह से question number 9 के आप बाकी पाच्स खुद से करेंगे अब question number 10 देखते हैं कितने 1000 मिलकर एक करोड बनते है तो इसका answer है बच्चो एक करोड बनाने के लिए हमारे पास 10,000 होने चाहिए तो जब 10,000 होगा तो वो एक करोड बन जाता है question number 11 में है कितने 1000 मिलकर एक मिलियन बनते हैं और इसका उत्तर होगा एक हजार हम इसे international यानि अंतराश्य प्रणाली से करेंगे तो एक मिलियन यानि कि जब हम एक हजार लेंगे तब जाकर एक मिलियन बनेगा आप इस तरह से लिखेगा next है हमारा question number 12 आपके सामने ये एक संख्या दिये हुई है इस संख्या की उत्तर ब्रती संख्या ग्याद कीजिए उत्तर ब्रती संख्या यानि की ascending order बढ़ती हुई क्रम में हमें इसकी संख्या ग्याद करनी है तो इसमें बस हम प्लस वन कर देते हैं तो प्लस वन करने के बाद जो भी answer आता है चली देखते हैं तो बच्चो इससे solve करने के बाद हमारे पास जो answer आता है वो ये रहा यानि की 1,2,3,4,5,6 हम 6,0 कर देंगे और जब उन्हें प्लस 1 किया है तो 1 ये हो गया ठीक है तो ये हमारा answer हो जाएगा next question है question number 13 हमें एक value दी हुए 941001 कि ठीक पहले आने वाली 3 पूर्न संख्याएं लिखिए ठीक पहले आने वाली यानि इससे पहले आने वाली तो हम इसमें क्या करेंगे minus करेंगे हमारे पास ये digits दिये हुए है 941001 minus 1 कीजिए चलिए देखें तो यहाँ देखें question number 1 में हमारे पास ये value दी हुई थी हमें इसके ठीक पहले आने वाली 3 पूर्न संख्याएं संख्याएं लिखनी है तो हमने इसमें से minus 1 किया पहली संख्या हमारी ये आती है फिर हमने यही जो value आई इसमें minus 1 किया तो हमारे पास second ये आ जाएगा और third ये तो हमारे पास ये तीन पूर्न संख्याएं हमें मिल जाती हैं इस तरह से ठीके question number 14 देखिए इसमें हमें ठीक बाद आने वाले तीन क्रम अगत पूर्न संख्याएं लिखी तो हमारे पास value दी हुई है इसमें ठीक बाद में आने वाली संख्याओं के बारे में लिखना है तो इसमें आप क्या करेंगे आपको यहाँ पर प्लस करते जाना है प्लस 1 कर दीजिए आपको answer मिल जाएगा जैसे हमने question number 13 में किया था उसमें हमने minus किया था 1 और question number 14 में हमें प्लस करना है 1 बच्चों आपका homework है question number 3, question number 4 में मैंने आपको जितने करा दिये हैं उसके अलावा जितने बचते हैं कि सब आपको करेंगे question number 4 में 2 to 12 करेंगे question number 5 में 2 to 5 question number 6 में 2 to 8 question number 7 में 2 to 8 question number 8 में 2 to 4 question number 9 में 2 to 4 करेंगे question number 14 यह आप सुंदर तरीके से अपनी कॉपी में करिएगा इसके साथ ही यह अभ्यास आपका खतम होता है आप सभी इसे करें और तब तक आप सभी अपना ध्यान रखे सुस्त रहें सुरक्षित रहें